Mr. Bean के नाम से दुनिया भर में फेमस Rowan सेबेस्टियन एटकिंसन अंग्रेजी लेखक, कॉमेडियन और एक्टर हैं। पूरी दुनिया में Mr. Bean के करोड़ों फैंस हैं। रोवन को भले ही पूरी दुनिया Mr. Bean के नाम से जानती हो, लेकिन उनका कहना है कि उन्हें ये किरदार काफ़ी तनावपूर्ण और थका हुआ लगता था। उन्हें ये किरदार निभाने में मजा भी नहीं आता था क्योंकि इसमें बहुत जिम्मेदारी थी। Mr. Bean का जन्म एक मध्य आय वर्ग के ब्रिटिश परिवार में हुआ था। Mr. Bean चार भाइयों में सबसे छोटे थे। रोवन के पिता किसान और कंपनी के निदेशक थे। Mr. Bean ने ऑक्सफोर्ड के क्वींस कॉलेज से इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई की थी। Mr. Bean को लॉरी ड्राइविंग का बहुत शौक है, इसलिए उनके पास आज भी ड्राइवर का लाइसेंस है। Mr. Bean का बचपन हालांकि बहुत आसान नहीं रहा है। बचपन में उन्हें बहुत परेशान किया जाता था। उनके स्कूल में उनके लुक की वजह से उन्हें काफ़ी झेलना पड़ा। उनके सहपाठी और सीनियर उनका मजाक उड़ाते थे कि वह किसी एलियन की तरह दिखते हैं। इस वजह से Mr. Bean तनावग्रस्त और चुपचाप रहने लगे। Mr. Bean के स्कूल में बहुत दोस्त नहीं थे, इसलिए उन्होंने विज्ञान की पढ़ाई करने का फैसला किया। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ाई के दौरान ही Mr. Bean को एक्टिंग पसंद आने लगी। इसमें एक और बड़ी दिक्कत ये थी कि Mr. Bean साफ साफ बोल नहीं पाते थे। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में मास्टर डिग्री लेने के बाद उन्होंने अपने सपने को पूरा करने की कोशिश की और एक्टिंग में हाथ आजमाना शुरू किया। उन्होंने एक कॉमेडी ग्रुप ज्वाइन किया, लेकिन स्पीकिंग डिसऑर्डर की आदत की वजह से वहां भी उनका काम नहीं बना। Mr. Bean के एक्टिंग करियर की शुरुआत 1978 में the Atkinson people comedy series से हुई। उस दौरान वह बीबीसी रेडियो तीन के लिए काम कर रहे थे। उसके बाद साल उन्नीस सौ उनासी में उन्होंने can laughter में काम किया। वहीं इसी साल उन्होंने not the nine o'clock news comedy series में काम किया। Mr. Bean इसके अलावा Rowan Blackadder, the secret policeman bowlers और द थिन ब्लू लाइन नाम जैसे टीवी शो में काम कर चुके हैं। Mr. Bean का जीवन संघर्षों की एक पूरी दास्तान है। उन्हें कई टीवी शो में रिजेक्ट होना पड़ा, लेकिन बार बार रिजेक्शन झेलने के बाद भी Mr. Bean Bean ने खुद पर भरोसा कायम रखा। लोगों को हंसाना Mr. Bean का पैशन था और वे ये जानते थे कि वह इसमें बहुत अच्छे हैं। इसके बाद उन्होंने अपने काम पर फोकस करना शुरू किया और ओरिजिनल कॉमेडी स्केच बनाकर लोगों को हंसाते रहे। इसके बाद उन्हें महसूस हुआ कि वह कुछ करेक्टर को बहुत आसानी से निभा सकते हैं। Mr. Bean की यह कहानी बताती है कि आपका जज्बा, कड़ी मेहनत, समर्पण और हार नहीं मानने की क्षमता आपको जीवन में वह सब कुछ दिला सकती है जिसकी किसी व्यक्ति को चाहत होती है।